Welcome back to my channel Tanu veg kitchen. Tanu kitchen में आज शेयर कर रहे हैं सूजी से एक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, सूजी के मिक्स वेजी बॉल्स। सूजी बॉल्स बनाने के लिए हमने तरह तरह की हरी सब्जियों को काट कर छोटे टुकड़ों में कर लिया है। आप इसमें कोई मनपसंद सब्जियाँ डाल सकते हैं। सूजी बॉल्स बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई गर्म करने रख दी है, जिसमें दो चम्मच तेल डाल दिया है। मैंने रिफाइंड तेल लिया है। तेल जब गर्म हो जाएगा तब उसमें एक चम्मच राई दाना डाल देंगे, दो चुटकी हींग डाल देंगे, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल दी है। अब इसमें जो हमने हरी सब्जियाँ काट कर रखी हुई हैं उनको मिला देंगे। एक गाजर कद्दूकस किया हुआ है, एक शिमला मिर्च बारीक काट कर रखा हुआ है, कुछ पत्ता गोभी कटा हुआ है, कुछ मटर है जो हमने पीस कर रख लिया है। इन सभी सब्जियों को अच्छे से सौटे करना है। तीन से चार मिनट तक इनको पकाना है। चम्मच से चलाते हुए फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट में सभी सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाएँगी। अब इनको एक बोल में निकाल लेना है और ठंडा होने के लिए रखेंगे। जब ये ठंडी हो जाएँगी तब इसमें दो कप सूजी मिलाना है। एक चम्मच नमक डाल देंगे, आधे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, एक कप खट्टा दही। इन सबको अच्छे से मिलाएँगे। पाँच मिनट के लिए मिक्सचर को रेस्ट करने रखेंगे ढककर। पाँच मिनट बाद चेक करेंगे, सूजी फूल गई है अच्छे से और इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अगर ये ज़्यादा थिक है तो इसमें थोड़ा पानी मिला लेंगे। सूजी बॉल्स बनाने के लिए इस तरह का मोल्ड हम तैयार करेंगे। ये सांचा मार्केट में आसानी से मिल जाता है, अप्पे पैन के नाम से। ये नॉन स्टिक है। डेढ़ से दो चम्मच मिक्सचर हर मोल्ड में डालकर तैयार करेंगे। अब ये सांचा भरकर तैयार हो गया है। इसको सीधे गैस पर रखेंगे। मीडियम फ्लेम से लो फ्लेम करते हुए इसको ढककर गैस पर चढ़ा देना है। चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाना है। चार से पाँच मिनट बाद ढक्कन उठाकर चेक करेंगे, एक तरफ ये अच्छे से हो गया है। अब इसका दूसरी साइड भी पलट देंगे। थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको दूसरी तरफ से भी गोल्डन कर लेंगे। ढककर पकाना है। ध्यान रहे, अगर गैस का फ्लेम तेज़ होगा तो ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे और ऊपर से जल जाएँगे। बीच बीच में चेक करते रहें। एक चाकू से या फोक से इस तरह से बीच में देखेंगे, अगर अच्छे से पक गया होगा तो मिक्सचर चाकू पर नहीं आएगा। अगर मिक्सचर इस पर आ रहा है तो अभी बनना बाकी है। दो से तीन मिनट ढककर और पकाएंगे। अब ये सूजी बॉल्स बनकर तैयार हैं। किसी भी खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व किए जा सकते हैं। तो आप भी बनाइए और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट्स करके अपने सजेशन ज़रूर दीजिए। Thanks for watching.